हेलो इंडिया प्यारे दिस्वासियों को मेरा भीनंदन मेरा नाम डॉक्टर कमाथ पुनीत गोले और हमारे यूट्यूब चैनल ए टूजर्ड करियरस में आपका स्वागत यहां पर हम आपसे डिसकस कर रहे हैं हायर एजूकेशन के बारे में और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यूजी सी एक्ट के बारे में 56 यूजी सी की स्थापना कब हुई कहां इसके एड़ उफिस हैं कौन इसके चेर्मैन है इन सब के बारे में आज आपको पता लगेगा इस वीडियो से यह बहुत इंपर्टेंट वीडियो क्योंकि यूजी सी के बारे में जब दिखा गया है यूजी सी का कोई ना कोई कोशन जरूर आ जाता है तेपर फरस में हायर अच्विशन के चार से पांच कॉशन आते हैं अगर आप यह सारी वीडियो देख जाएगे तो सारे कॉश्ट आपको इसी में मिल जाएंगे फैट्स एबाउट यूजी सी के 10 में दे देते हैं और I am very thankful to you all subscriber कि आपने हमें विश्वास किया और आप लगातार हमारी वीडियो देखते हैं और लगातार हमारे channel A to Z credits को subscribe करें I am very thankful to you and I am very thankful to YouTube also जिन्होंने हमें एक ऐसा platform दिया है जो पूरे world में कहीं नहीं है बिलकुल free of course हम अपनी अवाज दूरस्त इलाकों में पहुचा पाते हैं Google और YouTube का thanks करते हैं Thank you very much Google and YouTube तो चलिए शुरूबात करते हैं आज की quiz की hashtag number four higher education के लिए 31st question है UGC UGC की form आपको अभी तक पता लग गई होगी University Grants Commission UGC इंडिया statuary body है यह question भी कई बार पूछा गया है और यह किस act के तहाइट found की गई ती इस्तापित की गई तो पहला question तो आप यह याद रखेंगे UGC कैसी body है UGC statuary body है Indian Union Government ने in accordance to UGC Act 1956 के थैप इसको इस्तापित किया यानि केंद्र सरकार ने इसके लिए कानून बनाया था UGC Act 1956 इसे आप इस तरह से भी आप कर सकते हैं 1956 में UGC की स्तापना हुई ती या UGC का कानून और आपको English grammar उसमें सीखनी है तो यह वर्ण होता है headquarters तो UGC का headquarters कहा है UGC का विश्व विद्याले अनुदान आयोग का headquarters न्यू डेली में है न्यू डेली में बाद्दूर साजय फर्माग पर इसका head office है UGC का next question है UGC has how many regional centers और कहा कहा है UGC के छे regional centers है पहला है पूने महारास्ट में मध्यपरदेश बोपाल में वेस्ट बंगाल कोलकटा में तेलंगाना और आंद्परदेश की रादानी हैदराबाद में असम गौाटी में और करनाटक की रादानी बैंगलोर में केवल अगर आप प पूने महारास्टा की capital नहीं है मुंबई है पूने महारास बोपाल मध्यपरदेश की रादानी है महापर कोलकटा वेस्ट बंगाल की रादानी महापर हैदराबाद तेलंगाना अंद्परदेश दोनों की रादानी है महापर और गौाटी रादानी नहीं है असम की रादान आपने देखा होगा जैसे Constitution के बारे में आता है Constitution में जो भी एक्ट लिए गए वो किसी ना किसी देश से लिए गए तो UGC का मोडल किस देश से लिए गए University Grants Committee के नाम से Britain के मोडल से United Kingdom Great Britain को United Kingdom भी कहते है England भी कहते है अंग्रेजों का देश जिन्होंने वारें पर 200 साल राज किया था उनी के University Grant Commission से UGC का मोडल लिया गए UK Britain से UGC मोटो is what? UGC का आदर्स वाक्य है मोटो क्या है? देखिए जो इसका लोगो है एक किताब और एक गोल चक्र यह गोल चक्र ब्लू कलर का है हमारे जंडे में लेकिन यहाँ पे एक पिंक से कलर का है और UGC का जो मोटो है उदेशे है वो है ज्ञान विज्ञान विमुक्ते यह इसका आदर्स वाक्य है जिसे मोटो बोलते है knowledge liberates, ज्ञान आपको विमुक्त करता है, यानि आपको freedom देता है, आपको स्वतंतरता देता है, ज्ञान विमुक्ते, UGC का मोटो है, आधर सुवाक के है, next question है, UGC वहाद, first form in 1945, देखे, यहाँ पर आप confusion मत पैदा कीजिएगा, UGC को form क्या गता है, 1945 में, लेकिन जो एक UGC का, वो 1956 में बनाए गए, लेकिन UGC जब बनाए गया था, तो यह कारिया देखता था, तीन सेंट्रल उनिएस्टी के, बस, केवल तीन सेंट्रल उनिएस्टी को कंट्रोल करता था, UGC, अलीगर मुसलिम उनिएस्टी, बनारस हिंदु उनिएस्टी और डैली कारिया देखता था, UGC, 1945 में, उसके बाद इसे एक स्टेशोरी बोडी बनाए दिया गया, 56 में, तब यह सभी उनिएस्टी को देखने लगा, पर जैन्ट टाइम में, UGC के चेर्में कोन है, डीपी सिंग पर जैन्ट टाइम में, UGC के चेर्में है, और यह करेंट अफेस की कोर्स नहीं चलाए जा सकते, NCT एक संस्था है, NCT की फिल फॉर्म क्या है, नेशनल कॉंसिल फॉर टीचर एजुकेशन, जितनी भी टीचर एजुकेशन मिलती हैं, BTC हो, बीड हो, जो भी हार एजुकेशन की टीचिंग एजुकेशन मिलेंगी, उनको NCTE से अप्रूबल लेना करता है, नेशनल कॉंसिल फॉर टीचर एजुकेशन, नेक्स्ट कॉशन है, वट इस दा नेशनल एकेडमिक डिपोजेटरी, NAD, ये एक नया कॉन सकते हैं, जो मोदी जी ने शुरू किया, नेड, नेड है क्या, नेड के बारे में मैं आपको बता देता हूं, नेशनल एकेडमिक डिपोजेटरी वेबसाइट है, जिसमें आप अपने सेटिफिकेट को अपलोड कर सकते हैं, डिपलोमा को, डिगरी को, मार्क शीट को, डिली डिजिटाइज, कई बार क्या होता है, आपके डोकिमेंट खो गए, कई बार आपने देखा भी होगा, वाटसप में इसके डोकिमेंट गिर गए, खो गए, और उस बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रेशरी होते हैं, अब आप नेड वेबसाइट पे जाके, नेशनल अकेडमिक डिपोजेटरी में जाके, अपने सारे डोकिमेंट को डिजिटाइज करा सकते हैं, और ये आपके पर्मनेंट ह जाएंगे, आपको कहीं भी अपने डोकिमेंट परजान करने की जुरूरत निये, केवल आप लिंक देंगे, कोड देंगे, वहाँ से आपके सारे डोकिमेंट चेक हो जाएंगे, अगर आप गॉर्ड्मेंट जोब की तैयाल कर रहे हैं, तो आपको ये सारे के सारे डिजिट काईज करा लेने चाहिए नेड को लोज किया academic institutions ने बोर्स ने eligibility assessment bodies नेड एक eligibility assessment body है जितने भी academic institution है बोर है उनके साथ इनका contact है और यह इनको verify करती है जो भी आपके documents होते हैं और जितने भी आपके पास सब्सक्राइब करें ज्यादस ज्यादा लोग क्योंकि दूरस चार्चो भाई बंदू हमारे गावों में बैठें उनके पास महेंगी coaching की फीस देने को नहीं होती और यूट्यूब और गूगल ने फ्री ओफोस यह सुईधा प्राप कराई है और आप यह तियारी कर सकते हैं हमारे चैनल से ए टूजर करियर ए से लेके जर तक सभी करियर्स औरियंटेट चीज़ें आपको मिलेंगी सारी smart tips memory techniques आपको यहां मिलेंगी और सारी latest सुचनाएं आपको यहां मिलती हैं गएर आप लगातार हमारी वीडियो देखते हैं तो आप किसी भी competition में सफल हो सकते हैं और सबस्क्राइब करना ना भूलें next question है which of the following institutions are empowered to confer or grant degrees under the UGC Act 1956 कोंसे इंस्ट्यूट को एंपावर किया गया डिग्री देने के लिए वह दिग्री दे सकता है लेकिन एक कानून मना गया UGC Act के तैट 1956 में a University established by an Act of Parliament Parliament के Act के तैट कोई अगर यूनिवर्सट्य बनाई गई है तो वह यूनिवर्सट्य डिग्री दे सकती है दूसरा एक university established by act of legislature यानि विदान सभा में कोई कानून पारित करके कोई university बनाई गई है तो वो university भी degree प्रवाइट कर सकती है एक institution जो deemed to be university एक institution जो deemed university का दर्जा प्राप्त है और एक institution जिसे private university का दर्जा प्राप्त है तो यह चार कानून है central university, state university, deemed university और state university और इन सब की सूचा यूजिस्तिकी website पे पड़ी होती है वो ही degree दे सकते है और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं करा है यह लाल वाला बटन पुछ नहीं किया है, दबाया नहीं है तो इससे दबा दे ताकि आपको हमारी वीडियो का notification समय से मिल जाए और बैल बाल आइकन दबाना न भूलें, प्लेलिस में जाकर आप देख सकते हैं हमारे folders को reasoning का अलग folder है math, english, gk, इन सब के folder आपको मिलेगे जो भी subject की आपने जारी करना है आपको मिलती है quicker techniques, memory techniques, first time in our playlist और यहाँ में एक सूचना मैं आपको देना चाहूँगा P-S-Y-C-H-O psycho test की तैयारी हम आपको कराएंगे केवल और केवल एक ऐसा center जहां पे आपको psycho test की तैयारी मिलेगी A20 करेज, मेरा mobile number description box में पढ़ा है वहाँ से लेके आप मुझे call कर सकते हैं जितने भी बच्चे ALP CBT 2 की तैयारी करें और हो select हो जाते है, January में हमारा batch start होगा 2 hours की एकिलास होगी, 7 days की और we will share you that you will be finally selected in psycho test psycho test को दिल्ली में अगर आप तैयार करने चाहते है पूरे भारत में आप कहीं के भी हो तो दिल्ली आकर आप हमारे से संपख कर सकते हैं आपको हम होस्टेल और खाने की सुईधा भी परदान करेंगे psycho test की तैयारी आप हमारे यहां के कर सकते हैं God bless you, all the success in your life A to Zerkadis is always with you My name is Dr. Kumar Puneet Goyal I have given my link of Facebook and Instagram where you can follow me Even I have given you my mobile number there Any problem related to study you can call me I will try to give you some solution Thank you very much for watching my video मिलते हैं, कलेक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाट